अधर्णिय दर्शक ब्रिंद नियारु सवे मा सुभप्रवात एवं ओमादी मा राजु अधिकारिय है सगरमाथा नेपाल को पहिचान हो नेपाल को स्त्रिपेच हो नेपाल लाई चिनावने एक धर्वर हो सगरमाथा को सिखर मा पुगने पहिला दुई ब्यक्ति मा एडमंड हिलारी रा तेंजिंग सेर्पा को नाम हमें लीने गर्शु वहां उरले पटक पटक प्रयास गरनुबो रद पटक पटक को प्रयास पछी सफल ता चुमनुबो एडमंड हिलारी करीब पंदर पटक सम्मा असफल हुनुबो वनीज तेंज पस्चात को प्रयास मा असफल हुनुबो जब वहां बारंबार असफल हुनुबो एक दिन बिहाने सगरमाथा को चुचुरो को तल बेस क्याम्प मा बसेरा वहाले सगरमाथा तीरा हेरदई वन्नुबय तीमी पहाड को थुप्र हुँ तीमी बढ़न सगदैनो बड़ी हाले मा के यहुँपरे वन्ने थपिन छ अनि बढ़वला एक दुई मिटर दुई-चार मिटर तर मा मानवु मुँ बढ़न सक्षू मा माती जान सक्षू मेरो इच्छा सक्ती संकल्प सक्ती लाए अरु द्र पहुच प्रसंगली दिखा ने दुधर दर्शकड बरीण्द levar शक्षू तर तीमी परवत पत्थर निरजीब बसतुले सकते नो तesकारण यस पठक में असुपराप्त गर्याई खोड़े चुड़ु इस पठकम संगरमाथा को चुचुरो पुगे रंधे वाहा को ुखु लाई बिकल्परहेद बनाऊशों, तब सफल्ता नजी काऊशों, हरेक बेक्तिको चाहाना सफल हुने चाहाना, सफल्ता सबैको जन्मसिद्ध इच्छा वित्र पर्दच, तपाई हां, म, हामी सबैले सफल हुने चाहांशों, परम पुझ्या बाल्योगी आधित्ति जू, सफल हुने केई सुत्र हरु दिनोंच, बिविन्न जिग्यासु, सफल्ता का इच्छुक हरु, अनुरागी हरु, सफल्ता का पत्मा अगाडी बड़ेका जिग्यासु अरलाई, पुझ्या बाल्योगी आधित्ति जिवले दिनोंबहेका मंत्र हरु, निकैने उपयोगी छनु, वह पुझ्या बाल्योगी आधित्य, प्रस्तूत गुरुबाडी का माध्यमबाटा, हमिलाई समझाओ दे योनोंच, कि सफल्ता बनेकेई चुनाउती हो, चुनाउती अर्थात सधाको भंदा अलिक बड़ी महनत माग दसा, पुरुशार्थ माग दसा, प्रयास माग दसा, तेस को नाम चुनाउती हो, शफल्तामा चुनाउती हुन्छा नई, सहस्तामा त जो कोही अगी बड़छ, यदी रावड नभय को भय, स्त्री राम हुन्हुन न थियो आधर्णिय दर्शक ब्रिंद, परयाम पुजिय बाल्योगे आधित्य जीवद्वारा लिखित यो दिव्य बाड़ी, तपा हमी सबैले ब्यभारिक जीवन माँ भोगेको, देखेको, अनभूती गरेको, रा यो सुत्रसंग, साक्षातकार गरेको विशयो, हो शफल्ता का ल गंगामा गवर मिलछ, त्यो गंगा भनेर चीनीं छा, गंगा भनेर कहलाउंच, तब उसले महानता सफल्ता प्राप्त गर्शा, तर त्यो बंदा अगाडी उल्ले पत्तर संग, पाहाड संग, अभरोज संग, विविन न माटा का दिषका हरु संग, विविन अफ्ट्यारा बग न जाननों पर से, वो शफलता का लागी चुनोवती अवश्या आउँश, चुनोवती पच्छी को सफलता मा मतरे फेरी आत्म गवरव आत्म संतुष्टी उन्छ, एक यसाई प्रसंग मा परम्पुज्य बाल योगे आजित्य जु बननोंच, कि यदी रावड नभयको भ परिकल्पना हुने थिये, राम एक सुपात्र, राम अड़ एक कुपात्र कुरूपले, हामी कथा कहानी मा पढ़ने गर्शूं, महापुरुस बनावनलाई और धेरेले बिपरित किसिम का भुमिकाहरू खेली रहेका आउंच, यसर्थम मा राम भगवानलाई पुरुस उत् अवतार ले, एक भगवानले, एक नागरिकले, एक स्रिमानले, एक पिताले रा, एक पुत्रले गर्णुपर ने भुमिकाहरू, उत्कृष्ट ता पुरुवक निवावनु भाहेको हुनाले, वहां पूरुसोत्त्तम हुनु बनावने सवय वंदा ठुलू योगदान राव पड़ उनुको गरिमाले नै, भगवान स्रीराम लाई पुरुसोत्तम अवतार को रुप माई स्थापित गरोू, ये सही गरी अफ्ट्यारा, विसमता, उतार चड़ाब, चुनोहुती, कठिनाई का बाभजुद जुन सफलता प्राप्त हुन्छ, त्यों सफलता को आनंद ये कुरा परम पुझ्य बाल्योगे आधित्य जु, आमिलाए माथी वाचन गरियोको गुरुबाड़ाई का माध्यम बाटा समझाओ दे योनुँँछ, सफलतार चुनोहुती का विसमा एक प्रसंग मा पुझ्य बाल्योगे आधित्य जुले दिनु भएको प्रसंगर्षा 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 तिनी हर लाई प्रसन्न ता पुर्वक, शिकायत नगरीकन, गुनासो नगरीकन सहदै, यदि हामी अगाडिवडियों बने, तेस लाई तप बनेंचा, तपश्या बने को यही हो, तेस कारण तप हमरे जीवनमा संगर्स अवस्य चा, शंगर्स लाई डिपरेसन अर्थाद प्रशाद बनावनु परछ, तपश्या बनावनु परछ, योने अध्यात्मिक पुरुषर को सुजावो, यस तै शफलता रा चुनावति का विशयमा, परम्पुजय बाल्योगे अधित्य जीवले दिनु भायको, अरको अत्यांताई महत्तपोन गुरुवाडि यस प्रका वास्तम्मा सफलता को गंगा चुनावति को महासागर्मा मिल्च, सफलता को जुन चट्टान च, ते चुनावति को 60 ग्राम रुपी सीलाल लयमाल गयर मिल्दच, जो सफलता को चुचुरो च, ते चुनावति को हिम स्रिंखलामा गयर मिल्च, जो सफलता को ब्रिक्ष च, त चुनवती को जंगल मा बन मा उपबन मा गयरा मिलदाचा। आधरनिया साथियरू, आधरनिया दर्शक बरिंद, शफलता चुनवती मा मिलचा, और चुनवती लाई जीवन सैली बनाएंचा। चुनोवती लाई स्विकार गरेंच, चुनोवती लाई आफनो जीवन मा अपनाएंच, त्यस पची फेरी औरको ठुलो सफलता मिलच, जुन सफलता को कक्षा चड़दै जाएंच, चुनोवती को डिगरी पनी बड़दै जांच, एउटा विध्यार्थी सानो कक्षा मा सफल पेशी उसका आगाडी ठुलो कक्षा का चुनोवती हरू पस्तित्तों चल अनि ठुलो कक्षा पनी पास गरी शाके पेशी फेरी लोक्षेवा को परिक्षा, जनसेवा को परिक्षा, उद्योग ब्यवशाय को परिक्षा, आजिविका को परिक्षा दिनु परने होंच, अनि आत्मशैयम को परिक्षा हो, जीवन शाधना को परिक्षा हो, शत्यता को परिक्षा हो, यसर्थ शत्य बोलनू आफईमा चुनोवती पूर्ण कारी हो, साना साना ब्रत हरू लिदै, साना साना अनु ब्रत लिदै हामे सफलता लाई, अंगिकार गरदै, रिरेंगम गरदै गयो वने हामेलाई सत्यकों शाधना ससल होने छमता lover उन्त प्राप्ता उन्छा यसते यसते अर्थ बोक्ने गुरुबाडी परमपुज गुरुदेव ले हामेलाई छालोई opened और चुनोती रहा शफलता बीज को अंतर सम्मंद का बारे, परम्पुज्य गुरुदेवले दिनभयको अरको गुरुबाडी अब हामी बाचनगर्न गई रहेका छों। अध्यारू पच्छीको उज्यालो ज्योति नई, पक्कै अजयी तेजस्वी हुने छा। आधन्य दर्शक ब्रिंद, सुर्यो दया तेजी लो हुन्छा, अनि मध्यानमा जन्धेरे चमक र प्रज्वलन हुन्छा, विस्तारे सुर्यको तेज आभाः शक्ती घड़ दै जान्छा, र रात्री काल आउसा, तमस आउसा, निशा आउसा, अंधकार आउसा, प्राय नकारा यो प्रक्रम निरंतर, निरंतर, निरंतर चली रहांचा, हमरो मनमा पनी यस्ते किसिम को सुर्यो दयर, सुर्यास्त हुने गर्शा, कहले काई मन प्रसन्न वायरा आउसा, आलादित, प्रफुलित वायरा आउसा, कहले का मन दिगदारी ले वरींचा, निरासा ले वरींचा, म मन को आफनेई खेलो, मन को आफनेई राज्य हो, मन को आफनेई जाल हो। यह सर्थ परम्पुज्य बाल्योगी आधित्य जुँ आमिलाई वन्नोंच, समझावनोंच, उज्यालो अवस्य आउँच, जुन अध्यारोपची आउँच, त्यो अज्याही तेजस्वी होनेच, और विशेशगरी जीवन साधनामा, अध्यात्म साधनामा, उदय होने उज् जहां गुरू को क्रिपा होन्च, भगवान को क्रिपा होन्च, परमात्मा को क्रिपा होन्च, शाधनाले आफनो मन्र इंद्रिय हरू खारिये का, तपये का, शमन्र दमनले अनुशासित भये का होन्च, और भोली को उज्यालो अर्थाद भोली मन थप एकागर होन्च, प्रस्तूत गुरुबाडी मा यात्रा बाट शुरुबाडी मा यात्रा बाट शुरुबाडी अत्रुबाडी मा यात्रा बाट शुरुबाडी मा यात्रा लाट विटपकेन अस्तित्वाал। श्रिमत बगवद गीताले पने हमिलाई बनचा यो जन्म, अहिले को जन्मत यो आत्मा को यात्रा को एक अध्याय मत रहो जसरी हमी लुगा फेर छों अर्थात एउटा लुगा मेले पची अरको बस्तर अरको लुगा फेर छों आकिर शरीर कते हो तेसेगरी हमरो यो अहिले को काया हमीले आत्माले प्राप्त गरेको वस्तर हो यो फेरी केई समय पची फेरी ने वालाचा अनि फेरी आत्मा को अरको यात्रा, अरको अध्याय, अरको सम्सकरण र प्रकरण सुरू उन्चा एसकारण जवसम्म जन्म मरण को स्रिंखला सके देन, तवसम्म यात्रा चली रहांच जवसम्म प्रस्ण को उत्तर मिल देन, तवसम्म शिक्षा को यात्रा चली रहांच जवसम्म आमी खायर पुरे अगाउदेनो भोजन को यात्रा चली रहांच जवसम्मा हमी ठकर खादैनो तवसम्मा अक्कल को यात्रा टुंगी दैना यसर्थ यात्रा त नदी जस्ते हो यह नदी महासागरमा मिल्च महासागरमा पुगे को जल फिरी ते नदीमा बायू मंदल द्वारा सोर्य मंदल को प्रक्रिया द्वारा आई पुगदस यसरी जल को यात्रा, पंच तत्तो को यात्रा पने चली नहीं रहन्च, तेसे गरी यो पंच तत्तो रुपी काहा को यात्रा पने चली नहीं रहन्च, यो यात्रालाई मजेदार, सांदार अर्थपूर्ण बनावन परंपुज बाल्योगी आदित्य देव हामिलाई आवान ग जुटा साधना और को उपासना और को आराधना, केई वेर उपासना गरों अर्थात इस्वर को भगवान खुदा अल्ला बुद्ध जसलाई मान्छाउं, उसको नजीक मागएर बसने 10 मिनट 20 मिनट आदा गण्टा अनी फे इस्वर हे भगवान हे खुदा, हे उल्ला हे तपाईको निकट आउन चाहांचू एसको नाम हो उपाशना साधना 24 गंटा आफुले आफुलाई नियंत्रड एक प्रकारले मन को सजग अवस्था इंद्रिय हरुमा सम्यम, बाडीमा सम्यम, अर्थको सम्यम, मन को सम्यम यो की हो यो साधना हो साधनाले साधने काम गरच, जसरी खेत को भारी को माटोलाई साधेर, रफु बनायार मलीलो मनाई छ, त्यहां अन्नको रामर उपज अन्न बाली फल्द छ तेसे गरी मनलाई साधेर, यदी हामी कोमल नरम एकागर बनायों वने, उदेशी हरु तेसमा साधीन चन्न आत्मकल्याणुँँँच तेसकारान 24 गंटा साधना, केई वेर उपासना, अन्नि साधनार उपासना ले आयेको बल लाई, अन्नि हामी अरुको सेवामा, परुपकारमा, उपकारमा, स्वयम सेवामा, कल्यानमा लगावनुँँँँँँँ लाई, आराधना वनेंच तेसकारण आमी जे आर्जन गरशों तेसको कम से कम 10 प्रतिसत आराधनामा आमी संग जती समय छा तेसको कही मिनट कही गंटा साधना उपासनामा रा 24 गंटा जीवन लाई साधना मानों वने यो जीवन स्वयम आत्म देवता बंद छा अनि हामी सफलतार चुनावतीको अध्यायलाई सफलतार चुनावतीको रहस्यलाई सफलतार चुनावतीको अंतरशम्मंद लाई रामररी बुजन सक्सों स्त्रिखंड रा सुगंद जस्तेच सफलतार चुनावतीको अंतरशम्मंद जहां स्रिखंड त्यहां शुगंद अर्था स्रिखंड को पैचानो शुगंद परम पुझ्य बाल्योगे आदित्य जेव आमिलाई सम्झाओ दे होनों छा शफलता को सुखंद होस्तु नवती यदि चुनवती नहुद होता शफलता खलो फुस्रो अधुरो र अपून होंच इने भावरला ह्रिदंगम गरदै यो कोरोना को बेलामा सुरक्षित रहनमा सबैमा अपिल अनुरोध गरशु स्वस्त रहों, सुरक्षित रहों, प्रसन्न रहों इने अनुरोध का साथ आजको गुरुबाडी कारिक्रम बाट विदा होंच हों ओमादी अनुर्ण दोघ्ट बाट रहों- इने आजको रहों इनुर गिए आनुरुप विघ imitation ओम आदि अनादि आदित्याया परम जोति आराध्याया ओम नमो नमा ओम आदि अनादि आदित्याया परम जोति आराध्याया ओम नमो नमा ओम आदि अनादि आदित्याया परम जोति अराध्याया ओम नमो नमा ओम आदि अनादि आदित्याया परम जोति अराध्याया ओम नमो नमा ओम आधि अनाधि आधित्याया परम जोति आराध्याया ओम नमो नमा ओम आधि अनाधि आधित्याया परम जोति आराध्याया ओम नमो नमा आदि अनादि अदित्याया परम जोति अराध्याया ओम नमो नमा आदि अनादि अदित्याया परम जोति अराध्याया ओम नमो नमा आदि अनादि अदित्याया परम जोति अराध्याया ओम नमो नमा ओम आदि अनादि आदित्याया परम जोति अराध्याया ओम नमो नमा ओम आदि अनादि आदित्याया परम जोति अराध्याया ओम नमो नमा ओम आदि अनादि अधित्यया परम जोति अराध्याय ओम नमो नमा ओम आदि अनादि अधित्यया परम जोति अराध्याय ओम नमो नमा ओम आधि अनाधि आधित्यया परम जोति अराध्याय ओम नमो नमा ओम आधि अनाधि आधित्यया परम जोति अराध्याय ओम नमो नमा ओम आदि अनादी आदित्यया परम जोती आराध्यया ओम दूने करी ने चाली आराध्ये झाल